हाई अवरिवन मैं हो अकास रजा कॉराब देख रहा है RS Films Productions बहुत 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 आशा होता है कि आप स्क्रिप्ट को online register करवाते हैं और वहाँ पर एक error आ जाती है उसमें लिखावाता है PHP error अब आपको आगे समझ में नहीं आता है कि आगे क्या करना चाहिए ये error क्यों आ रही है तो अगर आप एक writer है तो आप इस वीडियो को पूरा last तक जरूर देखे क्योंकि हो सकता है कि आपके साथ भी आसा कभी हुआ हो या फिर नहीं हुआ है तो फिर आपके साथ कभी future में ऐसा हो तो आप इस वीडियो को पूरा last तक जरूर देखे और चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजे क्योंकि इसी तरह के interesting वीडियो हमारी चैनल पर regular आती रहती है तो आप सब्सक्राइब कीजे सब्सक्राइब करके bell icon के दबाकर all पर जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा और हमारा एक और चैनल भी है जिसका नाम है दृष फिल्म उसे भी सब्सक्राइब कीजे क्योंकि उसमें हमारे short films, web series और जो आने वाले हमारे feature films रहेंगी उसकी teasers, trailers वो सभी उसी में upload की जाती है और fashion वाली भी comedy web series जो है उसकी आने वाले episodes जो है वो भी उसी चैनल पर आएंगे तो आप उसे subscribe जरूर कीजे, subscribe करने के लिए link इस video के description box में मिल जाएगा या फिर आप directly YouTube पर search करें द्रिश फिल्म्स चैनल, हमारी चैनल जो है वो आजाएगी, द्रिश फिल्म्स के नाम से तो चले मैं आप लोग को बताता हूँ कि PHP error जो है, वो आखिर क्यों आता है, आप कैसे उसे ठीक कर सकता है देखे, PHP error जो है, इसकी full form जो है, वो तो खेर मुझे पता नहीं है, क्योंकि वो हिंदी में लिखी वे आ रही थी लेकिन मेरे एक subscriber ने मुझसे पूछा कि सर्य ये PHP error क्या होता है, उन्होंने screenshot भेजा तो फिर मैंने उसमें research किया कि आखिर ये क्यों आ रही है, तो देखे, मुझे दो कारण पता चले सबसे पहला कारण में आपने वोको बताता हूँ, कि सबसे पहला क्या कारण है, किस कारण सी ये PHP error आता है देखे, PHP error आने का सबसे में कारण होता है, कि आप अपने script में या फिर song में टाइटल नहीं लिखते है, देखे, कई बार मैंने अपने वीडियोस में आप लिगों को बताया है, कि टाइटल जो है, वो writers लिखते है, हाला कि वो टाइटल वहाँ पर register नहीं होती है, स्क्रीन writers association में टाइटल जो है, वो producers register करवाते है, विफपा में या फिर इंपा में, लेकिन फिर भी writers को working title जरूर लिखना चाहिए, जो टाइटल राइटर ने सोचा है, वो title जरूर लिखना चाहिए, हो सकता है producer फिर उसी title को लेकर के आगे work करे, जब आपकी script select हो जाए तो, लेकि फिर वो register तो हो ही नहीं पाएगी, तो ये PHP error आने का एक कारण ये भी है, कि आप अपने script में title को नहीं लिखते है, तो याद रखे कि चाहे आप कुछ भी register करवा रहे है, synopsis, story, या फिर screenplay कर रहे है, या फिर song कर रहे है, आप उसमें title जरूर लिखे, अगर आप चाहते है आपकी दिमाग में कोई title नहीं है, तो भी आप एक working title, आप काम चलाने के लिए कोई title वहाँ पर जरूर लिख ले और उसी नाम से आप register करवा लिजे, अब दिखे, PHP error आने का दूसरा कारण क्या है, ये जानने से पहले, मैं आप लोगों को अपने courses के बारे में जरा बता द जाती है, और इसमें अभी offer भी चल रही है, आप offer के बारे में पता कर सकते है, और course कम्प्लीट करने के बाद आपको certificate भी दी जाती है, तो ये course आप जोइन कर सकते है, या फिर आप इसके बारे में पता करना चाहते है, फी वेगरा, तो आप हमें screen पर देगे number पर contact कर सकते ह इसके अलावा, writers के लिए final draft full tutorial course है, जिसमें आप लोगों को final draft software को कैसे use करना है, ये सिखाया जाता है, final draft जो software है, उसमें क्या-क्या features है, कैसे-कैसे script की formatting कर दी है, complete चीज़े आपको वहाँ पर सिखाया जाती है, और ये short course है, one month का course है, आप कर सकते है, काफी comfy में available है, तो आप उसे भी join कर सकते है, उसे भी join करने के लिए आपको screen पर देगे number पर contact करना है, और आप हमारे हाँ से film editing की भी course कर सकते है, film की editing कैसे की जाती है, professional way में, Adobe Premiere Pro में आपको सिखाया जाएगा, Pinnacle Studio के easy version में, Pinnacle Studio के advanced version में आप लोगों को सिखाया जाएगा, तो आप इसे भी join कर सकते है, तीनों में से किसी भी course कॉप join करना चाहते है, या फिर उसके बारे हो पता करना चाहते है, फीव एगरा, तो आप screen पर देगे number पर contact कर सकते है, अब आते हैं हम लोग दूसरी reason पर कि क्यों ये PHP error आती है, देखिए PHP error आने का दूसरा कारण है, A4 size paper का इस्तमाल ना होना, A4 size paper जो है, वो normal जो photocopy के लिए papers use होते है, उसे कहा जाता है, तो वो A4 size sheet है, अगर आप उसे use नहीं कर रहे है, या आप जब typing करते है, तो A4 size paper में आप typing नहीं करते है, आप किसी दूसरे size की paper ले ले लेते है, तो फिर ये PHP error आएगी, तो आपकी strip या फिर आपक करेंगे, तो जब आप उसे register करवाएंगे online, तो PHP error नहीं आएगे, तो याद रखी कि अगर आप PHP error को नहीं आने देना चाहते है, कि आपके registration के समय PHP error ना आए, तो फिर आपको क्या करना चाहिए, पहला point, आपको अपने script में title जरूर लिखना चाहिए, या फिर आप जो भी वीडियो पसंद आया होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा, तो चैनल पर नहीं है, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, मैं आप लोगों को फिर से बोल रहा हूं, तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और फिर मिलते हम लोग एक नए वीडियो के साथ, तब तक के चार महिने के इस कोर्स में आपको स्क्रिप्ट रैटिंग की छोटी से छोटी बारी कियो और बड़े से बड़े टॉपिक को वीडियो के माध्यम से एकजांपल सही चिखाया जायेगा, कोर्स की सिलेबस स्क्रीन पर दिखाई जा रही है, इस कोर्स को हर उम्र के लोग कर सक सकते हैं जो हिंदी लिखना और पढ़ना जानते हैं कोर्स के दौरान अगर आपको कोई भी डाउट होती है तो आप हमें वाट्सअप या कॉल करके अपने डाउट को क्लियर करवा सकते हैं इस को कम्प्लीट सीखने समझने और प्रैक्टिस करने के बाद आप एक प्रोफेश सब कर सकते हैं धन्यवाद